बिंदे से एक खबर जहाँ पर भिंदे कर्णी सेना जलाधक्ष ने मंत्री विसाहू लाल की जीब और हाथ कारने की बात कही है मुँपर कालिक पोथने वाले को एक लाख रुपे देने की भी घोचना ही है मंत्री विशाहू लाल के विवादत बयान पर भिंडे के फूप में कर्णी सेना ने पुतला फुका है राश्टी राजपूत कर्णी सेना के जलाधक्ष में विवादत बयान दिया है विर्न करनी सेना जिलाध्यक्ष कुल्दीब सिंग भदूरिया ने कहा कि विसाहुलाल की और गात क्या है शत्रियों की महिलाओं को बाहर निकालना जब अंग्वेजों नहीं निकाल पाई मंत्री विशाहुलाल के वयवादित बयान पर करनी सेना जिलाध्यक्ष कुल्दीब भदूर्या ने कहा कि मंत्री की जीब और हाथ काटेंगे भाजपा शिवराद सप्टार पर भी निशाना साधा कहा यदी मंत्री विसाहु लाल को मंत्री पदर से नहीं अटाए गया तो इसका जवाब पर फैसरेंगे भाजपा को शत्रिय सत्ता दिला सकते हैं तो सता चीम भी सकते हैं ये बात कुल्दी भदूर्या ने कही मंत्री विसाहु लाल के महुपर कालिक पूतने वाले को एक लाख रुपे का नाम देने की खुशना भी करनी से ना जलाधक्ष कुल्दी भदूर्या ने की मैं कुल्दी परताप सिंग दोरिया जिलाध्यक स्री राजपूर्य करनी सेना एक गोस्णा करता हूँ अगर विसाहु लाल आता है तो उसमें जो जूता और कालिक को देगा उसको मैं एक लाख रुपए से राजपूर्य भाई को सम्मानित करूंगा विंड जिले में और विसाहु लाल तेरी होखात क्या है जब गोरों ने नहीं घेच पाया राजपूर्यों की महलाओं को तेर करनी सेहना ने साथ दिन का समय दिया है अगर मंद्री पत्र इस्टिपा नहीं देता है विसाहु लाल तो उसको पूरे मत्द प्रदेश में काली भाई के और कदेपे बैटार के गुमा देंगे करनी सेहना का बाता है और ओके इंद्राना जी राजिस्तान से निकल चुके हम पहुँच रहे हैं और बीजेपी सरकार ने भविस्त में नहीं सोचा होगा वह इसका मूँ तोड़ जवाब देंगे सरकार हिला देंगे एक दिन के अंदोलन ने सिवरा सरकार का पसीना चुटा दिया को सरकार हमी राजपूत बनाने जानते हैं तो विगाड़ना भी जानत हैं और बीजेपी सरकार अगर हीट से हीट से जवाब देना चाहती है तो राजपूत बाही पत्तर से जवाब देगा यह हमारा बाता है